नमस्कार, capital TV Uttar Pradesh देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं बबीता। UP TET paper leak मामले में हर दिन नए खुलासे हो रहे हैं और लापरवाही की दास्तान सामने आ रही है। वहीं इस बार जो खुलासा हुआ है उसने सभी को सन्न करके रख दिया है। यूपी की एसटीएफ और SIT ने छानबीन के बाद एक और बड़ा खुलासा किया है, जिसमें ये बात सामने आई है कि UP TET के पेपर टाइप कराने के लिए Delhi से चार स्टूडेंट्स को हायर किया गया था। वहीं ये भी बात सामने आई है कि बिना जांच पड़ताल के कुछ रुपए देके इनसे पेपर टाइप कराए गए थे। UP TET paper leak मामले में लापरवाही का एक और सच सामने आया है, जहां एसटीएफ और SIT टीम की छानबीन के बाद ये बात सामने आ गई है कि UP TET paper leak के तार Delhi से जुड़े हुए हैं। UP TET का पेपर टाइप कराने के लिए Delhi के स्टूडेंट्स को हायर किया गया था। इसके बाद नियमों के खिलाफ चार अलग-अलग प्रेसों में पेपर छपवाया गया। इसमें एक प्रतिष्ठित मीडिया समूह की प्रेस भी शामिल है, जो Noida के Sector-62 में स्थित है। UP STF के UP STF के सब इंस्पेक्टर अक्षय कुमार ने Noida के थाना सूरजपुर में दर्ज कराई गई एफआईआर में पेपर छापने में बरती गई एक-एक लापरवाही का जिक्र किया है। इस एफआईआर में पेपर आउट के लिए सीधे तौर पर परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव Sanjay Upadhyay को दोषी बताया गया है। पेपर लीक कांड की जांच अब एसटीएफ के नेतृत्व वाली SIT कर रही है और इस SIT में करीब 15 अधिकारी शामिल किए गए हैं। एफआईआर के मुताबिक आरएसएम फिनसर्व कंपनी ने टेट का हिंदी, अंग्रेजी, उर्दू और संस्कृत भाषाओं में पेपर टाइप कराने के लिए Delhi में स्कूल कॉलेजों के चार स्टूडेंट्स को हायर किया था। UP STF ने इन छात्रों से भी पूछताछ की। उन्होंने बताया कि उन्हें सिर्फ टाइपिंग के लिए बुलाया गया था, इसके बदले उन्हें मेहनताना दिया गया। बता दें कि 28 नवंबर को UP TET का सभी जिलों में पेपर था। सुबह 10 बजे पेपर शुरू होने से पहले ही प्रश्न पत्र लीक हो गया। इस वजह से परीक्षा को रद्द करना पड़ा। यूपी में करीब 21 लाख परीक्षार्थी प्रभावित हुए थे। जांच में सामने आया है कि आरएसएम फिनसर्व लिमिटेड Delhi के पास छपाई के लिए प्राइवेट कर्मचारियों की बिना जांच के नियुक्ति की और पेपर को टाइप कराने के लिए Delhi के स्कूल कॉलेजों वाले चार छात्रों को बुलाया। आरएसएम ने पेपर खुद न छपवाकर Delhi, Noida, कोलकाता की चार प्रेस में छपवाया। जिन चार प्रेस में पेपर छपा वहां टाइपिंग, डिजाइनिंग, प्रूफ रीडिंग की सीसीटीवी एसटीएफ को नहीं मिल पाई। आरएसएम ने पेपर छापने वाली चार प्रिंटिंग प्रेसों से नॉन डिस्क्लोजर एग्रीमेंट भी नहीं किया था। इस मामले में यूपी में अब तक करीब 36 लोग गिरफ्तार हो चुके हैं। इसमें पेपर छापने वाली कंपनी आरएसएम फिनसर्व लिमिटेड के डायरेक्टर राय अनूप प्रसाद और परीक्षा नियामक प्राधिकारी सचिव Sanjay Upadhyay भी शामिल हैं। संजय ने अनूप को यह ठेका 26 अक्टूबर को Noida के फाइव स्टार होटल में दिया था। पूरे केस की जांच यूपी के SIT को दे दी गई थी, जिसके बाद कई लोगों के नाम सामने आए, जिनमें कई तो ऐसे थे जो हैरान कर देने वाले थे। इस मामले के बाद योगी सरकार भी काफी सख्त नजर आई। जी सीएम योगी ने आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई के निर्देश देने के साथ ही गैंगस्टर एक्ट के तहत संपत्ति कुर्क करने के भी निर्देश दिए थे। कैपिटल टीवी फिलहाल के लिए बस इतना ही। यूपी की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Capital TV Uttar Pradesh. नमस्कार।